नमस्कार, INBCN NEWS के DIN-VISHESH कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। क्रिसमस का त्योहार हर साल 25 दिसंबर को मनाया जाता है। ईसाई धर्म के लोगों के लिए यह त्योहार काफी महत्वपूर्ण होता है, लेकिन अब सभी धर्म के लोग इस त्योहार को काफी धूमधाम से मनाते हैं। बच्चों को इस त्योहार का इंतजार साल भर से रहता है। इस दिन सांता क्लॉज बच्चों को बहुत सारे उपहार देते हैं। एक बार ईश्वर ने गैब्रियल नामक अपना एक दूत मैरी नामक युवती के पास भेजा। ईश्वर के दूत गैब्रियल ने मैरी को जाकर कहा कि उसे ईश्वर के पुत्र को जन्म देना है। यह बात सुनकर मैरी चौंक गई, क्योंकि अभी तो वह कुंवारी थी। सो उसने गैब्रियल से पूछा कि यह किस प्रकार संभव होगा, तो गैब्रियल ने कहा कि ईश्वर सब ठीक करेगा। समय बीता और मैरी की शादी जोसेफ नामक युवक के साथ हो गई। भगवान के दूत गैब्रियल जोसेफ के सपने में आए और उससे कहा कि जल्द ही मैरी गर्भवती होगी और उसे उसका खास ध्यान रखना होगा, क्योंकि उसके होने वाली संतान कोई और नहीं स्वयं प्रभु यीशु है। उस समय जोसेफ और मैरी नासरत, जो कि वर्तमान में इज़राइल का एक भाग है, में रहा करती थी। उस समय नासरत रोमन साम्राज्य का एक हिस्सा हुआ करता था। एक बार किसी कारण से जोसेफ और मैरी बैतलहम, जो कि इस समय फिलिस्तीन में है, में किसी काम से गए। उन दिनों वहाँ बहुत से लोग आए हुए थे, जिस कारण सभी धर्मशालाएं और शरणालय भरे हुए थे, जिससे जोसेफ और मैरी को अपने लिए शरण नहीं मिल पाई। काफी थक हारने के बाद उन दोनों को एक अस्तबल में जगह मिली और उसी स्थान पर आधी रात के बाद प्रभु यीशु का जन्म हुआ। अस्तबल के निकट कुछ गडरिये अपनी भेंडे। एक महान गणितज्ञ, भौतिक वैज्ञानिक, ज्योतिर्विद एवं दार्शनिक न्यूटन का नाम किसी परिचय का मोहताज नहीं है। कोई भी विद्यार्थी जब विज्ञान की दुनिया में कदम रखता है तो जिस वैज्ञानिक से सबसे पहले वह परिचित होता है वह वैज्ञानिक है सर आइजैक न्यूटन। न्यूटन के सिद्धांतों ने संसार को नए रूप में देखने के पर्दे खोल दिए और आधुनिक भौतिकी व इंजीनियरिंग की बुनियाद रखी। आज के दिन 1942 में उनका जन्म हुआ था। न्यूटन ने बताया कि चीजों की पृथ्वी पर गिरने, चंद्रमा की पृथ्वी के परितः परिक्रम और ग्रहों की सूर्य के परितः परिक्रम के पीछे एक ही कारक है, जो गुरुत्वाकर्षण का सर्वव्याप्त बल है। साथ ही पहली बार द्रव्यमान और भार के बीच अंतर बताया। प्रकाश के क्षेत्र में काम करते हुए न्यूटन ने बताया कि सफेद प्रकाश दरअसल कई रंगों के प्रकाश का मिश्रण होता है और साथ ही ये भी बताया कि प्रकाश बहुत सूक्ष्म कणिकाओं का तेज प्रवाह होता है। हालांकि हाइगेन्स तथा अन्य वैज्ञानिकों ने कणिका सिद्धांत को नकारते हुए तरंग सिद्धांत पर बल दिया, किंतु आज के परिप्रेक्ष्य में प्लांक की परिकल्पना तथा प्रकाश विद्युत प्रभाव ने न्यूटन सिद्धांत को काफी हद तक सही ठहरा दिया है।
दूरदर्शी के रंग दोष को दूर करने के लिए न्यूटन ने परावर्तक दूरदर्शी का आविष्कार किया। गणित की सर्वाधिक उपयोगी शाखा कैलकुलस के बारे में इतिहासकारों का मानना है कि इसका आविष्कार न्यूटन और लाइबनिज़ दोनों ने अपने अपने तरीके से किया था। हालांकि इसके असली आविष्कारक के लिए दोनों में कई वर्षों तक विवाद भी चलता रहा। माध्यमिक स्तर पर पढ़ाई जाने वाले द्विपद प्रमेय भी न्यूटन के दिमाग की उपज है। पाई का मान निकालने के लिए भी न्यूटन ने नया फॉर्मूला दिया। किसी भी तरह के समीकरण के आंकिक हल के लिए भी न्यूटन ने एक फॉर्मूला दिया, जो न्यूटन रॉफसन फॉर्मूला के नाम से जाना जाता है। कंप्यूटर की गणनाओं में यह काफी उपयोगी सिद्ध हुआ है।
हिंदी सिनेमा की मशहूर अभिनेत्री साधना 60 के दशक में टॉप की अभिनेत्री थी। साधना का पूरा नाम साधना शिवदासानी था। साल 1960 में love in Shimla film release हुई थी। इस फिल्म को तो अच्छा रिस्पॉन्स मिला ही, इसी के साथ साधना का फिल्म में हेयर स्टाइल इतना फेमस हो गया कि वह उनका स्टाइल स्टेटमेंट ही बन गया था। आज ही के दिन 2015 में उनका निधन हुआ था। BCN NEWS के DIN-VISHESH कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS। नमस्कार।
साधना ने हिंदी सफर की शुरुआत बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट की थी। इसके बाद महज 15 साल की उम्र में कैमियो में नजर आई थी। इसके बाद उन्हें एक से बढ़कर एक रोल मिलने लगे। बहुत ही कम लोग इस बात को जानते हैं कि पहली फिल्म में राज कपूर और साधना में ऐसी अनबन हुई थी कि वह उनसे बेहद नफरत करने लगी थी। साधना का जन्म पाकिस्तान के कराची में एक सिंधी परिवार में हुआ था। वो अपने माँ-बाप की इकलौती संतान थी। बंटवारे के बाद उनका परिवार कराची छोड़कर मुंबई आ बसा। साधना के पिता को एक्ट्रेस साधना बोस पसंद थी, इसलिए अपनी बेटी का नाम भी उन्होंने साधना ही रखा। साधना ने महज 14 साल की उम्र से काम करना शुरू कर दिया था। राज कपूर की फिल्म श्री 420 में एक गाना मुड़ मुड़ के न देख के कोरस में साधना थी। इसके बाद उन्होंने 16 साल की उम्र में सिंधी फिल्म अबाना में लीड रोल में काम किया। इस फिल्म के लिए उन्हें केवल एक रुपए का टोकन अमाउंट मिला था। इस फिल्म के बाद एक मैगजीन में साधना की तस्वीर छपी। तब के मशहूर प्रोड्यूसर शशधर मुखर्जी ने वो तस्वीर देखी और साधना को पहला मौका अपनी फिल्म लव इन शिमला में दिया। फिल्म के डायरेक्टर आर के नैयर को साधना का चेहरा थोड़ा अजीब लग रहा था। नैयर को साधना का माथा बहुत बड़ा लगा। उन्होंने हॉलीवुड एक्ट्रेस ऑड्री हेपबर्न की तरह साधना का हेयर स्टाइल करवा दिया और माथा छुपाने के लिए आगे के बालों को माथे पर बिखेर दिया। बाद में साधना की यही हेयर स्टाइल उनकी पहचान बन गई।